फेसबुक को लेकर के कांग्रेस ने गंभीर सवाल उठाए हैं, उसको फेकबुक तक करार दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के सांसद अनिल जैन जी। अनिल जी, कांग्रेस कह रही है कि फेसबुक सरकार के इशारे पर काम कर रहा है, इसी वजह से कई जो हेट स्पीच वाले पेजेस हैं उनको तक कार्रवाई नहीं कर रहा है, क्योंकि वो सरकार के इशारे पर जो है काम करता है।
देखिए, ये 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 अनर्गल आरोप है और मुझे फेसबुक से क्या लेना है? फेसबुक फेक बुक है कि रियल बुक है, ये वो जाने, फेसबुक जाने। बट सोशल जो मीडिया है, ये निश्चित रूप से सोशल मीडिया का सही और जुडिशियल और इंटेलेक्चुअल और इंटेलिजेंटली उपयोग होना चाहिए, नहीं तो ये घातक भी हो सकता है, ये बात ठीक है। लेकिन इस तरह से सोशल मीडिया ग्रुप्स को डिवाइड करना, कौन कांग्रेस के साथ है, कौन सरकार के साथ है, ये इन लोगों की छोटी मानसिकता है। मैं इस बारे में, इस बारे में सही जवाब तो फेसबुक के लोग देंगे, लेकिन मैं इस बारे में कुछ कहना नहीं चाहता। हर चीज़ में ये सरकार को, क्योंकि इनका फ्रस्ट्रेशन है, ये कहीं तो सिद्ध हो नहीं रहे सफल, ना तो नगर पालिकाओं के चुनाव में, ना प्रदेशों के चुनाव में, ना अपने गठबंधन टूटे जा रहे हैं इनसे, लोग इनके संपर्क और संबंध से अपनी डिपॉजिट बचाने की बात करते हैं। तो कांग्रेस की ये फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं जाहिर होगी, वो ऐसी इसी तरह के अनर्गल आरोप किसी पे भी लगा सकते हैं। लेकिन मेरा फेसबुक पर क्या कमेंट है उनका वो जाने, हमारा आ, कहना यह है कि ये आ, ये उनकी फ्रस्ट्रेशन है।
ये फ्रस्ट्रेशन है, लेकिन अगर हम बात करें जो है आरोपों की, तो उसमें ये कहा जा रहा है कि ऐसे भड़काऊ पेज जो कि देश को जो है विभाजित करने का काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही? अगर फेसबुक नहीं कर रहा तो सरकार के ऊपर दबाव बनाना चाहिए सरकार को कि ऐसे पेजेस के खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन सरकार कुछ नहीं कर रही है।
देखिए, ये वही लोग हैं जो टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करते हैं, ये वही लोग हैं जो कन्हैया कुमार को अपनी पार्टी में स्थान देते हैं, ये वही लोग हैं जो भारत माँ के खिलाफ नारे लगाने वालों को प्रोत्साहित करते हैं, ये वही लोग हैं जो संसद पर हमला करने वालों को अगर फांसी दी जाती है तो उसका विरोध करते हैं। ये लोग किस मुंह से ये बात कह सकते हैं? कहाँ, कहाँ, कहाँ की बात करेंगे ये? कांग्रेस के लोगों को ये बात कहते हुए शर्म आनी चाहिए। इस तरह के लोग ये हैं, इसलिए इनके कहे हुए किसी भी आरोप का कोई जवाब देना चाहिए, मुझे लगता नहीं उचित है।
लेकिन यहाँ पर जो है कहा यह भी जा रहा है कि फेसबुक देश की राजनीति और चुनावों को प्रभावित करने की कोशिश भी कर रहा है एक तरह से, और वो भी जो है एक तरह से बीजेपी या सरकार के पक्ष में।
देखिए, अगर मुझे, मुझे नहीं मालूम किस संदर्भ में ये बात कही है और क्या है, मैं कोई फेसबुक का प्रवक्ता नहीं हूँ और मेरा कोई फेसबुक से लेना देना भी नहीं है, लेकिन फेसबुक एक निश्चित रूप से दुनिया में सोशल मीडिया का एक बड़ा प्लेटफॉर्म है और वो बड़ा प्लेटफॉर्म कांग्रेस के लोगों का जवाब वो लोग देंगे, क्योंकि वो कोई देश हिंदुस्तान के लिए तो है नहीं, सारी दुनिया में फेसबुक है, इसलिए फेसबुक के लोग इस पे जवाब देंगे, मुझे इसमें जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और हमारे विचारधारा, हम विचारधारा के आधार पर और अपने कर्तृत्व के आधार पर चुनाव लड़ते हैं और उस बात को सब प्लेटफॉर्म, चाहे सोशल मीडिया का हो, चाहे कन्वेंशनल मीडिया का हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हो, चाहे प्रिंट मीडिया का हो, उस पर भी डालते हैं और लोगों के संपर्क से भी लोगों के पास पहुंचाते हैं। ये हमारी शक्ति है और इसी के आधार पर हम अपनी पार्टी का विस्तार करते हैं और चुनाव में विजय हासिल करते हैं। इसलिए कांग्रेस के लोगों पर जब ये नहीं होता है तो वो कहीं ना कहीं का ठीक ठीकरा फोड़ने की कोशिश करते हैं। अपने घर में कहाँ लड़ाई हो रही है, कहाँ पर मंचों से एक मुख्यमंत्रियों को दता बताई जा रही है, कहाँ पर प्रदेश अध्यक्षों की मान्यता हो रही है, नहीं हो रही है पार्टी में, ये उनको नहीं दिखता है। केवल और केवल हम एक जुट होकर शक्ति के साथ अपनी बात रखते हैं, करते हैं, चाहे वो कोई सा भी प्लेटफॉर्म हो। इसलिए इनका फ्रस्ट्रेशन ऐसा आता है।
यानी साफ तौर पर बीजेपी सांसद का यही कहना है कि ये कांग्रेस का फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि बात की जाए फेसबुक की तो वो जवाब तो फेसबुक को देना है जो आरोप लगाए हैं कांग्रेस ने, लेकिन जिस तरीके से सरकार के इशारे पर काम कर रहा है या फिर जो ऐसे जो है पोस्ट जो देश को तोड़ने वाले उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहा है, तो वो काम जो है फेसबुक को देखना है, लेकिन सरकार का उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है। और क्योंकि जो है कांग्रेस जमीनी स्तर पर अपने जो है प्रभाव नहीं छोड़ पा रही, इस वजह से अब वो इस तरीके के बयान देकर के एक तरह से अपना फ्रस्ट्रेशन जाहिर कर रही है। ये कहना है बीजेपी सांसद अनिल जैन का। कैमरा पर्सन सुजीत सामल के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।